Parabolic का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Parabolic जो है वो पैराबोला से संबंधित कोई चीज़ होती है तो उसको भी कहा जाता है, यानी कि कोई चीज़ अणुवृत्त आकार की हो, यानी कि आधे वृत्त के आकार की या वृत्ताकार आकार की कोई चीज़ होती है तो उसको भी Parabolic कहा जाता है। यानी कि कोई भी कर्व्ड शेप की कोई चीज़ या कोई पाथ होता है तो उसे एक पैराबोला कहते हैं। इसके अलावा कोई नैतिक कथा के रूप में वर्णित कोई चीज़ होती है जिसका वर्णन किसी नैतिक कथा के रूप में किया गया हो, उसे भी Parabolic कहा जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल ज्योमेट्री, फिजिक्स, इकोनॉमिक्स या कम्युनिकेशन में भी किया जाता है। ज्योमेट्री में कोई भी ऐसी शेप होती है जिसका सिमेट्रिक कर्व जो है बनाती है तो उसको Parabolic कहा जाता है। फिजिक्स में Parabolic का मतलब होता है जो भी ट्रेजेक्टरीज ऐसी होती हैं, जैसे मान लीजिए कोई रॉकेट छोड़ा गया चांद पर जाने के लिए, तो उसने जो पाथ क्रिएट किया वो पाथ जो है उसको Parabolic पाथ कहा जा सकता है। इसके अलावा इकोनॉमिक्स या फाइनेंस में अगर हम बात करें तो कोई भी एक रैपिड या एक्सपोनेंशियल राइज होता है, यानी कि एकदम से कीमतें जो बढ़ती हैं तो उसका जो ग्राफ बनता है तो जो ऊपर की तरफ जाता हुआ होता है तो उसको एक Parabolic ग्राफ कहा जा सकता है या Parabolic मूव कहते हैं, यानी कि एकदम से पैराबोला की तरह ऊपर की तरफ उठता हुआ एक ग्राफ बना। इसके अलावा कम्युनिकेशन में इस तरीके के एंटीनाज इस्तेमाल किए जाते हैं जिन्हें Parabolic एंटीना कहते हैं, जो कि सिग्नल को एक सेंटर में केंद्रित कर देते हैं। यानी कि जैसे आपके घर पर जो डिश एंटीना लगा होता है जिससे आपके टीवी के चैनल्स का सिग्नल आता है, तो वो भी एक तरीके का Parabolic एंटीना होता है। सैटेलाइट पर भी इसी तरीके के एंटीना होते हैं जो सिग्नल को एक जगह पर फोकस कर देते हैं और वहाँ पर लगा जो रिसीवर होता है या फिर जो ट्रांस रिसीवर होता है वो उसको रिसीव या ट्रांसमिट कर पाता है। तो इस तरीके से Parabolic का हम कई तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।